संपूर्ण विश्व में यह सर्वमान्य तथ्य है कि यदि रत्नों का अपने अनुकूल विधिपूर्वक चयन कर लिया जाए तो यह दैहिक, भौतिक और आध्यात्मिक तीनों सुखों को प्रदान करने वाले हैं। रत्नों के संबंध में पूर्णतया वैज्ञानिक और पौराणिक जानकारी के लिए यह पुस्तक Swayam Chuniye Apna Bhagyashali Ratna गोपाल राजू जी द्वारा प्रस्तुत की गई है। इस पुस्तक के भीतर शास्त्रोक्त, व्यावहारिक और अनुसंधान के पश्चात कुछ ऐसी नई और अछूती विधियाँ दी गई हैं जो आपको अपना भाग्यशाली रत्न चयन करने में सहायक सिद्ध होंगी। इस पुस्तक के भीतर रत्नों का वर्गीकरण, प्रमुख रत्नों के उपरत्न, चौरासी रत्न उपरत्न, जन्म तिथि के अनुसार रत्न चयन, जन्म मास के अनुसार रत्नों का चयन, आयु के अनुसार रत्नों का चयन, जन्म लग्न और रत्न चयन तथा जन्म कुंडली के अनुसार विलक्षण योग और उनके अनुसार रत्नों का चयन बताया गया है। इसके अतिरिक्त ज्योतिष के छह महादोष और उसके अंतर्गत किए जाने वाले रत्नों का चयन भी बताया गया है। मंगल दोष, काल सर्प दोष, नाड़ी दोष, मारकेश, ऐसे ही अनेक दोष और उनके अनुसार रत्नों का चयन बताया गया है। कृष्णमूर्ति पद्धति के अनुसार रत्न एवं रमल शास्त्र और रत्न का सामंजस्य भी इस पुस्तक का विशेष आकर्षण है। इस्लामिक मान्यताओं के द्वारा बताए जाने वाले रत्न भी इस पुस्तक में बताए गए हैं। सिद्ध लामाओं द्वारा बताए गए रत्नों का भी इस ग्रंथ में वर्णन किया गया है। इसके अतिरिक्त विशिष्ट लाल किताब और उसके अनुसार रत्नों की पहचान की गई है। हस्तरेखाओं के अनुसार तथा विभिन्न रोगों के अनुसार कौन से रत्नों का चयन करना चाहिए, वह सभी इस पुस्तक में वर्णित किया गया है। इस प्रकार ज्योतिष से संबंधित प्रत्येक अंग पर रत्नों के संबंध में प्रकाश डाला गया है। रत्न चयन करने की जितनी अधिक से अधिक विधियाँ इस पुस्तक में प्रस्तुत की गई हैं, उससे पहले किसी भी एक पुस्तक में इतनी विधियाँ कभी भी प्रकाशित नहीं हुई हैं। प्रत्येक रत्न के रंगीन चित्र, उनकी पहचान, उनके लाभ एवं महत्व तथा उनकी अनुमानित कीमत इस पुस्तक में रंगीन चित्रों के माध्यम से दी गई है।
गोपाल राजू जी कहते हैं, जिस प्रकार आयुर्वेद के अनुसार त्रिदोष अर्थात कफ, वात और पित्त को यदि संतुलित कर लिया जाए तो शरीर सदैव स्वस्थ रहता है। उसी प्रकार उचित रत्नों के माध्यम से यदि ग्रहों का संतुलन कर लिया जाए तो मनुष्य चाहे वह कैसी भी घड़ी में जन्मा हो, अपने सुख को प्राप्त कर ही लेता है। अनेक दशकों तक रत्नों के द्वारा असाध्य रोगों के उपचार पर अध्ययन करने के पश्चात गोपाल राजू जी लिखते हैं कि विभिन्न रोगों के लिए किसी विशेष रत्न का प्रयोग अत्यंत लाभकारी हो सकता है, जैसे हृदय रोग, रक्तचाप, दिल की असामान्य धड़कन, बेचैनी आदि के लिए माणिक्य का उपयोग अत्यंत लाभकारी है। उसी प्रकार सांस के रोग, दमा, खांसी, आंतों की सूजन व चर्म रोग या अनिद्रा के लिए पन्ना रत्न का उपयोग विशेष लाभकारी है। रत्नों के द्वारा यह असाध्य रोग कैसे ठीक होते हैं, इसका भी संपूर्ण विवेचन इस पुस्तक में किया गया है। पुस्तक के अंत में अनेक जिज्ञासुओं के प्रश्न और उनके उत्तर भी रत्नों के संदर्भ में दिए गए हैं। रत्न शिरोमणि, रत्न मर्मज्ञ, रत्न विशारद एवं मिलेनियम जेमोलॉजी पुरस्कार से सम्मानित गोपाल राजू जी द्वारा लिखित यह पुस्तक Swayam Chuniye Apna Bhagyashali Ratna Randhir Prakashan Haridwar द्वारा प्रकाशित की गई है। इस पुस्तक में समाहित समस्त तथ्य शोधपूर्ण एवं लेखक द्वारा प्रयोगातीत हैं, इसलिए पुस्तक के अध्ययन एवं मनन से आपको अपना भाग्यशाली रत्न अवश्य ही मिलेगा। रत्न विज्ञान की यह एक ऐसी पुस्तक है जिसकी मांग पाठकों द्वारा कई दशकों से की जा रही थी। इस पुस्तक को ऑनलाइन माध्यम द्वारा मंगाने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.randhirbooks.com पर जा सकते हैं। इस पुस्तक के संबंध में अन्य पूछताछ के लिए हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9315667218। धन्यवाद।